बीते दिनों से दलहन और दालों के बढ़ते दामों के बाद केंद्र सरकार ने अहम कदम उठाने का ऐलान कर दिया है। तुअर और तुअर दाल को आवश्यक वस्तु अधिनियम में अधिसूचित कर दिया गया है। उपभोक्ता मामलों के मंत्रालयों ने आदेश दिया है कि सभी व्यापारियों को अब अपने यहाँ जमा तुअर का घो-, स्टॉक घोषित करना होगा। साप्ताहिक रूप से ऑनलाइन स्टॉक जारी करना अनिवार्य कर दिया गया है। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को इस आदेश के पालन की जिम्मेदारी के निर्देश भी दे दिए गए हैं। साथ ही राज्य सरकारों से कहा गया है कि कारोबारियों द्वारा घोषित स्टॉक के सत्यापन की व्यवस्था भी वहीं सुनिश्चित करें। केंद्रीय मंत्रालय साप्ताहिक आधार पर इसकी समीक्षा करेगा। बीते दिनों से तुअर और तुअर की दाल के दामों में जोरदार तेजी देखने को मिल रही थी। दरअसल प्रमुख तुअर उत्पादक राज्यों कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश की तुअर की फसल में जल जमाव की खबरों के बाद स्टॉकिस्टों ने तुअर पर पकड़ मजबूत कर दी थी। दाम लगातार बढ़ते जा रहे थे। इसके बाद सरकार ने इस कदम का ऐलान कर दिया। केंद्र सरकार ने यह भी कहा है कि अठतीस लाख टन दालों का स्टॉक सरकारी भंडार में है, जिसे जरूरत पड़ने पर खुले बाजार में बेचा जा सकता है। सरकार के इस कदम को स्टॉक सीमा लागू करने की शुरुआती स्थिति माना जा रहा है। दरअसल अभी तुअर को सिर्फ आवश्यक वस्तु में शामिल करते हुए स्टॉक पर निगरानी के आदेश दिए गए हैं। सरकार ने अभी स्टॉक सीमा लागू नहीं की है। आगे यदि दाम कंट्रोल में नहीं आए तो हो सकता है कि सरकार स्टॉक सीमा लागू कर दे। Bureau report, market times TV.